हेलो मित्रों जै मातादी, मित्रों आज 26 अक्टूबर दिन सनी बार साथी साथ छोटी दिवाली आपके प्रारम बहुचुकी है ऐसे में मितुन राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन वैपार करियर और उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलों के बारे में आपको बताएंगे जो कि आपके आने वाले दिनों को बैतर बनाने में काफिला आपकारी सिद्धोंगे आज जो है मालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप कौनसी पूजा विदी करें कौनसा उपाय करें जिससे कि माप्रसन्न होकर आप पर सभी सुखों का बहुतार कर दे आप पर धनवर्शा कर दे ये भी आपको बताएंगे आज आप कौनसे कारिकों करने से ज़्यादा सफलता पा सकते हो आपके मान सम्मान या स्कृति में विर्दी हो सकती है साथी साथ आज आप क्या करें क्या ना करें कि इन छेत्रों में आपको साफधान और सतरखों कर रहने की जोरत है इन सभी के बारे में जानेंगे विस्तार से उससे पहले वीडियो को लाइक करके चेनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा वाहन खरिदानी के लिए आज आज आपका दिन सुब रहने वाला है आज आप समाज के कामों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे छोटे बच्चों को गुप्ति मिल सकता है आपको बताना चाहेंगे कि जिससे भी वो पूरा खुश जो हैं आज पूरा खुश हो सकते हैं आज रोमांटिक दिन आपका रहने वाला है आपको बताना चाहेंगे कि आज आज आपको अपने काम के पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाले हैं किसी ओनलाइन वेबसाइट के लिए आपने कुछ भी आउडर किया हो तो आज आज आपको मिल सकता है आज पूरा दिन उसी चीज के बारे में आप सोचते रहेंगे अपने भविस्य को लेकर लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने करमों पर कारिक करते रहें आपको फल की चिंता बिलकुल भी एक परसेंट नहीं करनी है क्योंकि आपकी किस्मत आपका नसीब जो है आपका पूरा पूरा साथ दे रहा है और माल लक्ष्मी की विशेश किरपा मितुन रासी वाले जातकों पर पड़ रही है ऐसे में आपको अपने करमों पर ध्यान देना चाहिए आप अपने करमों को करते रहें भागे जो है आपका मुनाफा आपका जो फल है वो पहले की अपेक्षा दो गुना मिलने वाला है आपको बताना चाहेंगे कि आप जो है दिन भर अपने करियर के बारे में सोचते रहते हो अपने करियर के लेकर काफी चिंतित रहते हो लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि आप पर मालक्ष्मी की विष्यस्क्रिपा होने की बज़़े से आपका आने वाला दिन काफी बहतर गुजरने वाला है ऐसे में आप अपने करियर पर ध्यान दे अगर आप वैवसाय करते हैं तो अपने वैवसाय पर छात्री जीवन व्यतित कर रहे हैं तो अपने पढ़ाई पर जिस विछ छेतर में हो आप उसमें आपको मन लगा कर अपने लगन से कारी को करते रहना है मालक्ष्मी आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगी आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप आज के दिन वैवसाय जो है वो स्टार्ट करना चाहते हो खुद का तो आपको बताना चाहेंगे कि आज के दिन उत्तम रहने वाला है मितुन राची वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि जो भी लवमेट हैं आज के लिए उनका दिन काफी बैतरीन जाएगा आज साम को घर के आंगर में दीपक आज आप अवस्य जलाएं आज जो है आपको खुद की एनर्जी से भरा महसूस कर पाएंगे आप जिस भी काम को करेंगे वो समय से पहले पूर्ण हो जाएगा क्योंकि आपका भाग आपका पूरा-पूरा साथ दे रहा ह जिस भी कारी को करोगे उसमें आपको बहतर परिनाम सफलता आपको अवस्य मिलेगी आपको बताना चाहेंगे हिसरासी के इंजिनियर्स अपने अवन्भव का परियोग सही दिसामे कर पाएंगे आज किसी जरूरी काम में जीवन साती की सला लेना आपके लिए फाइदे सकता है जिससे की आप बेहत खुस हो सकते हैं मितुन रासी वाले जातकों को बताना चाहूंगा कि आज के दिन को वहतर बनाने के लिए मालक्ष्मी की उपासना आपको अवस्य करनी चाहिए ऐसे में मालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप अनेक परकार की पूजा विद मनोकामनाय पूर्ण होंगी और साती साथ मालक्ष्मी की अस्वरन आज सुबह उठते ही उनकी पूजा आपासना आपको अवस्य करनी चाहिए आपकी सभी मनोकामनाय जल्द पूरी होंगी मालक्ष्मी अवस्य करेंगी मित्रो कमेंट बॉक्स में जैमाता दी अवस्य लिख देखें आपका दिन सुब हो जैमा बिंद वासनी